नमस्कार पीपी न्यूस लाइन में आपका स्वागत है और मैं हूँ रुपेश राज आपको एक जानकारी आप तक मोहिया करवानी थी कि कल दोपहर से जानी कि दो बज़े से बहु फोट के पूरे इलाके में लाइट नहीं है उस लाइट का कारण क्या था कि आकिरकार लोग परिशान हो चुके थे कल से कि लाइट नहीं आ रही बज़ा क्या थी हम आपको बिल्कुल वहीं के पावर हाउस की तस्वीरे दिखा रहे हैं यहां से पूरे इलाके में लाइट आती है यह देखिए ट्रांसफरमर आपको दिखा दें कि यह डैमज हो चुका है समय इसमें इसमें कहीं सारे फाल्ट जो है इस ट्रांसफरमर में आई हुए है और आपको बता दें कि इस बज़ा से कल से लाइट बंद है हाला कि ये भी आपको बता दे कि तमाम लाइन्समेन यहां पर जो थे लगे उते रात को भी उन्होंने एक दो बजे तक यहां पर काम किया और फाल्ट जो था वो बड़ा था ये देखिए कि तारें जो है बिल्कुल मैं नज़ीक से कहूंगा कि ये तस्वीरे आप देखें कि ये जो तारें है जो जल चुकी है दो यगा पर बड़े फाल्ट हुए हैं और वहां पर उन्होंने फिलाल ठीक कर दिया है और अब इसका कार्म जो है वो शुरू करेंगे अब तो थोड़ी चाय पीने के लिए गया है क्योंकि बीती रात से कल बपहर सही ये लोग काम कर रह है और लगातार पीपी नियूज लाइन भी आपको हर खबर दिखा रहा है और किस तरह से दिकतों का लोगों को सामना करना पड़ रहा है कुछ लोगों से बात्चित जुरूर करेंगे कि आकिरकार कब से ये लाइट जो है वो बंती कुछ लोग स्थानी हैं उन्से बात्च पता नहीं बोलते यहीं पर जो पावर हाउस है यहीं पर फॉड में यहीं पर फॉल्ट आ रहा है इस पर देखिए कि इस तानी लोगों ने भी यहां पर कहीं वार चक्कर लगाया है अब हम यह नहीं कहेंगे कि कोई कंट्रवच्ची की खबर नहीं है यह आपको इतना बता आपकी जानकारी के लिए था कि इस ट्रांसफर्मर में जो है एक बड़ा फॉल्ट आया हुए और जिसे लेकर यह लोग तमाम लोग जो है उस पर काम कर रहे हैं और इन्होंने यह बताया है अश्वाशन दिया है कि शाम तक लाइट जो है उससे पहले ही शाहिद लाइट आ पढ़ता है लेकिन फिलहाल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि काम जो है बड़ी जोरों से यहां पर लगा हुआ है आज नहीं आज शाम तक लाइट जो है प्रापर आपको मोहिया किरा दी जाएगी और भी कोई अपडेट हमारे पास होगी तो त्रंत हम आप तक पहुं